हाई दोस्तों मैं रमेश आप सबका फिर से अपने यूट्यूब चैनल में स्वाज़त करता हूँ मैं आज आप सुपको सौटकाट मैस के बारे में बताने जा रहा हूँ और बिसकली ये जो सौटकाट है ये गुणा से संब्द दिता है तो आए देखते हैं हम इसे करते हैं और इसका सब्द क्या है तो दोस्तों मैं जो सब्द आज का हूँ है कल्कुलेटर से भी तेज गुणा कैसे करें और इसमें आप स्टिक से अपने बच्चों को बहुत ही जल्दी उनको गुणा करना सिखा सकते हैं कि वह 11 से कैसे गुणा करते हैं बहुत जल्दी यह सुत्र 11 से लेकर 99 तक की संख्याओं के लिए है जैसे कि हम सब जानते हैं 11 को 11 से गुणा करते हैं तो हम 101 किस मिलता है तो आए इसका shortcut formula देखते हैं हमको 11 को 11 से गुणा करना है तो इसका नियम यह है कि हमको जिस संख्या को 11 से गुणा करना है उसे आपस में जोड़ देते हैं तो प्राप्त संख्या को मुख्य संख्या के बीच में रख देते हैं तो आए देखते हैं इसे कैसे करते हैं तो हमारी संक्या है यहाँ पर 11, हम एक और एक आपस में जोड़ देंगे, हमें 2 मिलेगा, अब 11 को जो हमें 2 मिला है हमें, इसको 11 के बीच में रख देंगे, यानि कि 11 के बीच में रखेंगे 2 दो, यहाँ पर 1 और 1 to 1, यानि कि 121, देखिए हमारा उत्तर कितनी आसानी से प्र 3 और 2 को आपस में जोड़ देंगे, उत्तर मिलेगा हमें, 3 और 2 को जोड़ेंगे तो 5, और 32 के बीच में रखने पर हमें मिलेगा 352, जो कि हमारा उत्तर है, देखिए कितना सरयल है और आप इसे कितनी जल्दिश्य कर सकते हैं, अभी तक जो हम कर रहे थे गुणा उसमें हम लग रहा था, यानि कि जो स्रिंख्या हमारी आ रही थी, वो 9 तक आ रही थी, अब आईए अगर हमारे पास 10 प्राफ्त हो जाए या 11 प्राफ्त हो जाए, या 12 प्राफ्त हो जाए तो उससे कैसे करते हैं, तो हम एक चोटा सो दो हमने चाहूँगा, यहाँ पर अब देख र जीरो, अब हमारे पास यहाँ पर 10 है, तो हम उसे 10 न लिख करके, जो हमारे डाई के सांग 5 है उसमें, एक प्लस कर देंगे, यानि कि 5 और एक 6 हो जाएगा, तो यह हो जाएगा 605, जो कि हमारा उत्तर है, तो दोस्तों यह बहुत ही आसान तरीका था, मैं इसी तरह से आपक लेकर आता रहूँगा, thank you for watching my video, यदि आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा हो, तो please subscribe करना में रूले, और अपने दोस्तों को भी इसके बारे में बताए, thank you, thank you for watching my video.